सर थोड़ी ना उस बारे में बात करते हैं। अभी हम जब ऑफ द कैमरा बात कर रहे थे, आप बता रहे थे स्वर विज्ञान एक चीज़ है which is a part of vastu. दो जो बहुत प्रसिद्ध बाबा हैं bageshwar dham जी जो हैं वो ये चीज़ करते हैं, उस बारे में बताओ थोड़ा, ये है क्या चीज़? और
देखिए, स्वर विज्ञान एक सेक्रेड साइंस है भारत की जो लुप्त हो चुकी है बहुत हद तक। उसके दो कारण हैं, एक तो ये कि लोग खुद ही उसको फॉलो नहीं करते, दूसरा ये कि जो फॉलो किया करते थे उन लोगों ने क्या किया, यही छुपाना शुरू कर दिया कि अगर मुझे इतना ज्ञान है मैं दुनिया को क्यों बताऊं। वो क्या परफॉर्म करते हैं bageshwar dham, मैं इस पे बाद में आता हूं, लेकिन पहले मैं सब लोगों को एक प्रैक्टिकल करवाता हूं, आप सभी लोगों को, ठीक है ना। आपको थोड़ा सा मजा आएगा, जितने भी लोग हैं कैमरामैन वगैरह सारे ही कर लो, आपको इंटरेस्ट भी आएगा, थोड़ा सा मजा भी आएगा, सब लोग कर लो, है ना।
सब लोग कर लो भाई।
जनता भी कर, करना चाहती है तो कर सकती है।
जनता तो फिर करेगी ना, हमारे, हमें कैमरे के उस पार से जो भी देख रहा है <laughs> वो सभी लोग इसको कर लिए, हम लोग तो कर ही रहे हैं, है ना।
हाँ।
आ, सबसे पहले आप दोनों हाथों के नीचे, इस दोनों नाकों के नीचे हाथ लगाइए, ऐसे लेफ्ट और राइट, एक लेफ्ट के नीचे लगा लिया, एक राइट के नीचे लगा लिया, ठीक है। अब एक्सहेल कीजिए। क्या आपको फील हुआ कि किसी एक में सांस तेज है और एक में कम है, एक में से हवा कम आ रही है और एक में से तेज आ रही है? इसको और प्रूफ करते हैं, पहले देखते हैं। एक को बंद कर लीजिए, किसी भी एक को, और इनहेल कीजिए, अब एक्सहेल कीजिए। किसी एक में आप ज्यादा कंफर्टेबल हैं, ठीक है, जिस एक में आप ज्यादा कंफर्टेबल हैं वो इस वक्त आपकी एक्टिव नॉस्ट्रिल कही जाती है, जिसको हम ईड़ा पिंगला सुषुम्ना शिवा सर्वोदय, शिव के तीन स्वरूप हैं, एक मेल, एक फीमेल और एक जो मिला हुआ gender जिसको हम बोलते हैं वो। मैं शिव की बात से ही आ रहा था, ये सब कंट्रोल कैसे होता है। जो शिवलिंग की शेप है आपकी बॉडी में एक जगह को दर्शाती है, किस चीज को दर्शाती है वो? आप सब लोग गलत सोचना स्टार्ट कर देंगे, लेकिन शिवलिंग की शेप आपके इस सिर और रीढ़ की हड्डी के बीच में एक मेडुला ऑब्लांगेटा होता है, उसकी हूबहू शेप है शिवलिंग। हम लोग, लिंग का मतलब होता है स्वरूप, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, पुरुष का स्वरूप, स्त्री का स्वरूप। तो शिव का स्वरूप इस शिवलिंग, उसकी शेप बॉडी में कहां है? इस, इस गर्दन के नीचे पीछे। जब भी आप सांस को इनहेल कर रहे हो, एक्सहेल कर रहे हो, यहां पर वाइब्रेशंस होनी स्टार्ट होती हैं। किसी भी शिव के मंदिर में आप जाओगे, आपको यहां पर वाइब्रेशंस होनी स्टार्ट हो जाएंगी। एकमात्र डाइटी है पूरी दुनिया के अंदर जिसको भेदा नहीं जाता। जब आप परिक्रमा करते हो तो वापस आते हो। पूरी बॉडी में एकमात्र ऐसा ऑर्गन है ये जिसका कोई ऑपरेशन नहीं हो सकता, जिसको भेदा नहीं जा सकता, जो आपकी रीढ़ की हड्डी और दिमाग को जोड़ता है। That is Shivling on your neck. ये हर धर्म के व्यक्ति के अंदर पाया जाएगा अगर वो इंसान है तो। तो शिवलिंग तो सबके अंदर बसता ही है, और उसी का जो साइंस पैदा होती है जिसको हम बोलते हैं शिवा सर्वोदय, जो हम अभी परफॉर्म करके देख रहे हैं। तो सांसें कहां तक होती हैं, आप ट्राई करना। सबसे पहले जो सांस है वो टू फिंगर्स तक होती है किसी किसी की, एक्सहेल करोगे तो सिर्फ यहीं तक आ रही है, फिर और एक्सहेल करोगे तो चिन तक आएगी, फिर और एक्सहेल कर सकते हो तो चेस्ट तक आएगी, और और एक्सहेल करोगे तो यहां तक आएगी। मैक्सिमम एक ह्यूमन की जो सांस है वो 16 फिंगर्स तक जाती है, जो मेरी खुद की 16 फिंगर है यहां तक, 4, 8, 12 एंड 16, ये 16 तक ही मेरी सांस जा सकती है। ये चारों जो सांसें हैं ये डिनोट करती हैं आपकी मनोस्थिति, कि आपके मन में इस वक्त पे क्या चल रहा है, जहां से हमने बात को शुरू किया था। मुझे नहीं पता bageshwar dham बाबा जो हैं वो इसको फॉलो करते हैं या नहीं फॉलो करते, या वो माइंड ट्रिक फॉलो करते हैं या नहीं करते, लेकिन हाँ हमारे यहाँ पर ये ज्ञान है, हमारे यहाँ पर ये सिद्धियां हैं और इनको परफॉर्म किया जा सकता है। अब आप सभी लोग जो इस सेशन को सुन रहे हैं, जब मैंने ये सारी बातें शिव की स्टार्ट करी तो लगभग सबकी सांसें शून्य के करीब पहुंच गई होंगी, लगभग जीरो। यहां तक आपकी मैक्सिमम सांस एक्सहेल हो रही होगी चिन तक, इससे ज्यादा नीचे नहीं जा रही होगी। बिल्कुल एक शांत इन्वायरमेंट जिसको हम बोलते हैं, हल्का इन्वायरमेंट बोलते हैं। नहीं तो जब आप दौड़ रहे हो, भाग रहे हो तो सांसें बहुत ज्यादा तेज होती हैं, अग्रसर होती हैं। अब मैं इसको चेंज कर, करवाता हूं, आपकी सांसें तेज करवाता हूं, चेस्ट तक लेके जाता हूं, ठीक है। आप सभी लोग आंखें बंद करके सिर्फ सोचिए पानी के बारे में। समुद्र है और आप समुद्र में खड़े हैं, विजुलाइज कीजिए।
यहाँ पे हाथ रखना है या नहीं रखना?
नहीं अभी नहीं, अभी तो मस्त मौज, आप समुद्र के पास पहुंच जाओ, गोवा चले जाओ सारे के साथ।
आंखें बंद करके खोल के।
बंद करके।
इमेजिनेशन आंखें बंद करके ज्यादा अच्छी होगी, तो अकेले पहुंचना है गोवा, है ना।
<laughs> ठीक है पीयूष,
मेरे माइंड में तो तीन लोग हैं।
<laughs> इमेजिन वाटर, ठीक है। अब मैं आप सभी लोगों को एक मंत्र देता हूं छोटा सा, उसका उच्चारण कर लो। वम, वी ए एम, वम, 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 मनी मन, मनी मन। Imagine water and वम, water, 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 water. नीले रंग का पानी आप सभी के आसपास है। I am not playing game, ये सांस आप सभी लोगों की है जो इस मंत्र उच्चारण से और विजुअलाइजेशन से तेज हो जाएगी। धीरे धीरे आप देखेंगे तो आपकी सांस का फ्लो बहुत तेज हो गया और वो यहां तक, चेस्ट तक आनी स्टार्ट हो जाएगी जब आप एक्सहेल करोगे। और सांस जो लगभग लिप्स तक हल्की हल्की आ रही थी उसका फ्लो जो है वो काफी हैवी और काफी पावरफुल होता चला जाएगा। इस तरीके से आप पांच के पांच एलिमेंट्स जो हैं उनको चेंज कर सकते हो या ये ऑटोमेटिकली चेंज होते हैं। अब जो वाटर एलिमेंट है और स्पेस एलिमेंट है उसके डिफरेंस, जो हमने bageshwar dham जी की बात करी या मन में बात जानने की बात करी, अगर आपका कोई तत्व चल रहा है, जैसे मान के चलिए मेरा स्पेस एलिमेंट चल रहा है, उस वक्त पे स्पेस एलिमेंट चला जब हमने शिव जी की बात करी, मंदिरों की बात करी, तो वो आपको ऑटोमेटिकली उन थॉट प्रोसेस में लेकर चला जाएगा जो थॉट प्रोसेसेस आपकी मैनिफेस्टेशन से रिलेटेड है, आपकी इच्छाओं से रिलेटेड है। जैसे आप शमशान घाट में कभी गए हो तो आपको एकदम से क्लिक होता है, यार सब मोह माया है, सब कुछ त्याग देना चाहिए, एक ना एक दिन यहीं आ जाएंगे। ये सब स्पेस एलिमेंट है। हमारे जितने भी मंदिर भारत में बने हुए हैं सब स्पेस एलिमेंट को ट्रिगर करते हैं। इसीलिए मंदिर में जाकर इच्छा पूर्ति होती है, इसीलिए कहा जाता है कि आपको मंदिर जाना चाहिए। अब जब मैंने वाटर एलिमेंट की बात करी, जब मैंने वम की बात करी, वम तेज हुआ, आपकी नाक में से सांस पांच तरफ से आती है, फायर एलिमेंट यहां से आता है और वाटर एलिमेंट यहां से आता है। ये प्रिसाइज, अ, नोट करने वाली बात है। जब भी मेरा वाटर एलिमेंट चल रहा है और आप मेरे पास कोई प्रश्न लेकर आए तो आपको या तो रिलेशनशिप की प्रॉब्लम है और या आपके साथ में इमोशनल इंबैलेंसेस हो रहे हैं। अगर आप मेरे साथ फायर एलिमेंट में आते हो तो ये फिक्स है कि आपको पैसों की समस्या है। अगर आप मेरे साथ अर्थ एलिमेंट में आते हो तो आपके जीवन में व्यापारिक समस्या है। इसको कोई नहीं टाल सकता।
मतलब कि सपोज अगर हम अभी वाटर के बारे में अ, बा, अ, बात कर रहे थे, हमने अपन अपना हमारा वाटर एलिमेंट चल रहा था और उस स्टेट में जिसमें मेरा वाटर एलिमेंट स्टेट चल रहा है, अगर कोई मेरे पास आया है तो उस तो उसको वो प्रॉब्लम है, या अगर मेरा और उसके लिए ऐसा होना चाहिए कि मेरा काम ऐसा है कि मैं लोगों की हेल्प करता हूँ या काम से कोई फर्क नहीं।
हम्म, उसको वो प्रॉब्लम, आपका इंटेंट नहीं, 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 कुछ भी, सबका फिक्स है ये। तो जब भी कोई आपके पास आया तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि मेरा एलिमेंट कौन सा चल रहा है। ये दुनिया पांच तत्वों से बनी हुई है, जल, वायु, अग्नि, पृथ्वी और आकाश। आकाश और जल का मैंने आप सभी लोगों को अभी एग्जाम्पल दे दिया। वैसे ही फायर एलिमेंट किस चीज को दिखाता है? पैशन को दिखाता है, एग्रेशन को दिखाता है। अब मैं आपको एक सिंपल सी बात देता हूं, जिस भी लोगों को एंजाइटी रहती है, अगर मेरे पास कोई व्यक्ति आया, मेरा फायर एलिमेंट चल रहा है, तो मैं बड़े आराम से ये बात बोल दूंगा कि जी आपको एंजाइटी रहती है, आपको बहुत तकड़ा प्रॉब्लम है मानसिक। ईड़ा फायर मतलब लेफ्ट नॉस्ट्रिल से अगर फायर वाली सांस आ रही है तो मैं बोल दूंगा कि आपके मन में तनाव है, और अगर राइट से निकल रही है तो मैं बोल दूंगा कि आपके तन में तनाव है। इतनी बात बोलते ही सामने वाला बोलेगा यार इसको कैसे पता लगा, ये साइंस है। तो मैं क्या मानता हूं कि जो भी सिद्ध पुरुष है भारत में, उसको वो कोई ना कोई साइंस को तो फॉलो कर रहा है, क्योंकि मैं इस बात के खिलाफ हूं या मैं इस बात पे यकीन अभी तक नहीं कर पा रहा कि मेरे पीछे कोई ईश्वर है जो कान में मेरे कोई बात डाल रहा है।